तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे Jordanne Grace से। क्या कल एनएक्सटी बैटल ग्राउंड में एक सॉकर हमें देखने को मिल सकता है? क्या एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियन अपनी टाइटल ड्रॉप कर सकती हैं एक टीएनए सुपरस्टार के सामने? किसके सामने? तो भाई Jordanne Grace के सामने, जो कि टीएनए नॉकआउट चैंपियन है। क्या ये पॉसिबल है? तो भाई वैसे तो अगर आप पूछोगे मुझसे तो मैं आपको बोलूंगा कि मेरे अकॉर्डिंग बहुत कम चांसेस हैं, लेकिन शायद WWE और फ्यूचर अपेयरेंसेस लॉक करने के लिए Jordanne Grace को एनएक्सटी वुमेन्स टाइटल दे सकती है। इस पॉइंट पे WWE एंड टीएनए दोनों भाई बहुत अच्छा बज़ क्रिएट कर रही है एंड अगर इस बज़ को इनटू हंड्रेड थाउजेंड करना है तो then WWE को भाई टाइटल दे देनी चाहिए Jordanne Grace को। लोग शौक हो जाएंगे कि भाई एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियनशिप एक टीएनए सुपरस्टार के पास है। अब इससे पता चलेगा कि इन दोनों की डील कितनी टाइट हुई है, because देखो भाई कल हार तो किसी ना किसी को अफोर्ड करना ही है, चाहे टीएनए वाली हारे चाहे WWE वाले हारे, कोई तो हारेगी, या तो रॉक्सैना पेरेस हारेंगी नहीं तो भाई Jordanne Grace हारेंगी। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर Jordanne Grace हारेंगी तो उतना कुछ मैसिव बज़ क्रिएट नहीं होगा, लेकिन अगर WWE थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं यहाँ पे एंड रॉक्सैना पेरेस जिनके रूमर्स है कि वो मेन रोस्टर पे जल्दी आ सकती हैं टाइटल ड्रॉप करके, अगर वो कल ही अपनी टाइटल ड्रॉप कर देती हैं तो then भाई पॉसिबली Jordanne Grace हमें एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियन बनते हुए देखने को मिल सकती हैं। साथ में चार दिन बाद अगर मैं गलत नहीं हूँ तो चौदह तारीख को टीएनए का अगेंस्ट ऑल ऑड्स पीएलई भी है एंड यहाँ पे Jordanne Grace भी एक ओपन चैलेंज इशू करने वाली है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे एनएक्सटी वुमेन्स टाइटल जीतने के बाद वो वहाँ पे जाके उसके लिए भी ओपन चैलेंज इशू करे एंड वापस से कोई एनएक्सटी की टैलेंट जाए वहाँ पे उनसे टाइटल ले ले? क्या ये पॉसिबल हो सकता है? अभी के हिसाब से भाई कुछ भी हो सकता है। WWE टीएनए की डील एक ऐसी डील है जिसके बारे में टीएनए के भी सुपरस्टार्स को ज़्यादा नहीं पता है, WWE के भी सुपरस्टार्स को ज़्यादा नहीं पता है, लेकिन लाइकली बहुत कुछ है। अभी के हिसाब से मैं आपको मैक्स टू मैक्स ये बता सकता हूँ कि कल शायद एनएक्सटी बैटल ग्राउंड सॉकर्स लेकर आ सकता है और टीएनए के सुपरस्टार्स भी आते हुए देखने को मिल सकते हैं, या नहीं तो Jordanne Grace कल आपको एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियनशिप जीतते हुए देखने को मिल सकती हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि ricochet से रिलेटेड। एंड भाई ricochet को लेकर आज तो भाई बहुत सारी न्यूज़ आई, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि ricochet अभी भी WWE लीव ना करे? क्या एक स्लाइट पॉसिबिलिटी है? देखो भाई मैं आपको बता दूं, मेरे अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है कि ricochet लीव करने वाले, because उन्होंने एक ट्वीट भी लाइक कर दिया था इंडिकेट करते हुए। बट मेल्टजर कुछ और बताते हैं। अकॉर्डिंग टू मेल्टजर शायद अभी भी चीज़ें हैंडल हो सकती है एंड शायद अभी भी ricochet WWE छोड़ के ना जाए। मेल्टजर की तरफ से अपडेट क्या निकल के सामने आई है वो मैं आपको बता देता हूँ। पीडब्ल्यू इंसाइडर की अपडेट को काउंटर करते हुए मेल्टजर ने अपडेट दी है। आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर, Dave Meltzer responding to PW Insider's report that Ricochet inform WWE of his intention to leave. Meltzer कहते हैं according to sources close to the situation everything is still up in the air. यानी कि मेल्टजर का कहना है कि उनके जो सोर्सेस हैं इस सिचुएशन से क्लोज, उनका कहना है कि अभी भी चीज़ें भाई कंफर्म नहीं है, लॉक नहीं है, सब कुछ अभी भी डिस्कशन के अंदर है। ये पहली रिपोर्ट है जो कि पी डब्ल्यू इंसाइडर के रिपोर्ट को काउंटर कर रही है। एंड जब मैं आपको न्यूज़ बता रहा हूँ तब मैं पढ़ सकता हूँ फाइटफुल का ट्वीट जहाँ पे लोग क्लेम कर रहे हैं कि बहुत जल्दी ये भी अपनी अपडेट लेके आने वाले हैं ricochet को लेके, तो अभी वो भी बाकी है भाई, तो उसका भी वेट करना होगा हमें। I think ये अपडेट आएगी तो मैं आपको कल सुबह बता दूंगा, लेकिन अभी मेल्टजर ये कहते हैं, I think update आएगी फाइटफुल की तो वो पी डब्ल्यू इंसाइडर से अग्री कर रहे होंगे। लेकिन अगर यहाँ पे पी डब्ल्यू इंसाइडर गलत है तो बहुत सारे फैंस खुश हो जाएंगे, लेकिन अगर मेल्टजर गलत है सो I think बहुत सारे फैंस उदास हो जाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग भाई पी डब्ल्यू इंसाइडर पे ज़्यादा ट्रस्ट करना चाहिए, because एक तो वो ज़्यादा सच होते हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी जो है भाई वो ज़्यादा है। साथ में ricochet ने टीज भी करा एक ट्वीट को लाइक करके, जो कि मैंने आपको सुबह वाली वीडियो के अंदर दिखाया भी है, तो इसलिए मुझे लगता है कि ricochet छोड़ के जा रहे हैं। बाकी ये हल्की सी एक होप दी है डेव मेल्टजर ने, let's see भाई क्या होता है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है bayley से रिलेटेड। एंड भाई bayley पे अब प्रेशर आने लगा है। किस तरीके का प्रेशर? bayley की रेन हो चुकी है बोरिंग, ऐसा कहना है इंटरनेट का। अब क्या आप अग्री करते हो? मैं तो भाई देखो अग्री करूंगा, जो सच है वो सच है। bayley थोड़ी बहुत लाइमलाइट के अंदर थी रेसलमेनिया से पहले, वो भी सोचो भाई रॉयल रंबल जीतने के बाद थोड़ी बहुत लाइमलाइट के अंदर थी, तो कहीं ना कहीं कुछ तो कमी है। bayley लाइमलाइट में हल्की फुल्की थी, लेकिन जब से वो टाइटल जीती हैं उनकी लाइमलाइट ही चली गई है। लाइक bayley दिखती ही नहीं है, वो वुमेन्स चैंपियन है, उन पर अटैक होता है पाइपर नाइवन से भले ही, लेकिन वो हाईलाइट के अंदर आती ही नहीं है। आखिर क्या दिक्कत है? क्या उनके बेबी फेस कैरेक्टर के अंदर दिक्कत है या फिर bayley टाइटल के लिए बनी ही नहीं है? मेरे अकॉर्डिंग तो भाई जब वो हील थी पैंडेमिक एरा में, जब उनके पास टाइटल थी तो वो परफेक्ट फिट थी इस टाइटल के लिए, एंड इन्होंने काफ़ी एलिवेट भी करा था इस टाइटल को, साथ में कैरी भी करा था पैंडेमिक एरा को। लेकिन अब bayley बेबी फेस कैरेक्टर के साथ I don't think proper work कर पा रही हैं। क्या आपको लगता है कि bayley को ये टाइटल ड्रॉप करनी चाहिए? Because fans की अब डिमांड आने लगी है, कुछ लोग कह रहे हैं कि पाइपर नाइवन भाई वहीं से हैं, स्कॉटलैंड से, जहां से शो होने वाला है क्लैश ऑफ the castle, तो उन्हीं को टाइटल दे दो। ये तो नहीं होने वाला है, बट I believe कि SummerSlam में भाई वो अपनी टाइटल हार जाएंगी, नाया जैक्स को फेस करेंगी, वो उनके अगेंस्ट टाइटल डिफेंड करेंगी। सो वहाँ पे I believe bayley अपनी टाइटल ड्रॉप कर देंगी। एंड ये जो उन पे एलिगेशंस लग रहे हैं कि भाई ये बोरिंग है बोरिंग है, I think कहीं ना कहीं सही भी है, गलत भी नहीं है, because उनकी रेन बिल्कुल स्टेल है, बिल्कुल स्टेल, कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा उनके चैंपियन होने ना होने से। क्या सोचते हो आप इसके बारे में, कॉमेंट करके बता सकते हो जरूर से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Chad Gable से रिलेटेड। अब भाई ricochet को लेके काफी सारी ऐसे घूमते फिरते अपडेट आ रही है, मैंने आपको जस्ट बताया, लेकिन क्या Chad Gable भी दिक्कतों के अंदर है? देखो ricochet की अपडेट जो निकल के आई पी डब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से, उसके बाद Chad Gable को भी लेके फैंस के कंसर्न जो है ना भाई उठने लगे। फैंस को अब थोड़ा कंसर्न है Chad Gable को भी लेके। हालांकि सिचुएशन में थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे ये है ना कि Chad Gable को WWE ने एक एक्सेलेंट ऑफर दिया है, टर्म यूज करा गया था एक्सेलेंट ऑफर, लेकिन अभी तक इन्होंने उस नए एक्सेलेंट ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करा है। अभी तक Chad Gable ने कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करा है, एंड अगर उन्होंने नहीं करा तो अभी तो वो फ्री एजेंट होने चाहिए, because किसी की तरफ से अपडेट नहीं आई है कि Chad Gable ने कॉन्ट्रैक्ट साइन करा है या नहीं करा है, नई डील एक्सेप्ट करी है या नहीं करी है।
कुछ भी नहीं पता चल रहा है। सात तारीख को उनकी डील एक्सपायर होनी थी इंडिया के अकॉर्डिंग आठ तारीख को, एंड आज नौ हो चुका है। Chad Gable ने अगर साइन नहीं करी है डील तो वो फ्री एजेंट है, लेकिन अगर वो फ्री एजेंट है तो क्लैश ऑफ द कैसल में टाइटल के लिए कम्पीट कैसे करेंगे, ये कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो इसीलिए फैंस जो है थोड़े कंसर्न है Chad Gable की भी सिचुएशन को लेके, स्पेशली ricochet का कुछ लोगों ने एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं करा था। लोगों को लगा था कि यार ऐसा थोड़ी है भाई, अभी तो स्पीड चैंपियन है, लेकिन चीज़ें इतनी फास्ट आगे बढ़ रही है भाई, तो इसलिए थोड़े ज़्यादा लोग कंसर्न है Chad Gable को भी लेके। एंड Chad Gable तो एक अच्छा पुश भी रिसीव कर रहे हैं। हालांकि 99.9999% श्योर हूं कि Chad Gable का कुछ नहीं होने वाला है। Chad Gable safe and secure है WWE के अंदर, because अभी उनके साथ और मैसिव चीज़ें होने वाली हैं, अभी वो इन्वॉल्व होने वाले हैं ओटिस के साथ प्रॉपर, तो I think सब कुछ सेफ है उनके लिए। लेकिन कहीं ना कहीं एक डर है फैंस के बीच में। क्या लगता है आपको, क्या है ये Chad Gable का चक्कर? कमेंट करके बताना जरूर से। बात कर लेते हैं गाइस हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है रॉक को लेके। क्या रॉक आ सकते हैं SummerSlam से पहले? मेल्ट्जर ने इसके ऊपर बात करी है। मेल्ट्जर कहते हैं कि पॉसिबली हो सकता है कि SummerSlam से पहले रॉक वापस आ जाए। सेम चीज़ ये रोमन को भी लेके कहते हैं, कहते हैं कि रोमन अगले महीने मोस्ट लाइकली वापस आ जाएगा। रॉक को लेके कहते हैं कि रॉक शायद SummerSlam से पहले वापस आ जाए। लेकिन ये चीज़ पॉसिबल कैसे भाई, ये मुझे समझ नहीं आ रहा। रॉक SummerSlam से पहले वापस कैसे आएंगे भाई? उनकी तो फिल्म की शूट एक दिन पहले ही खत्म होने वाली है, जस्ट रैप होगी SummerSlam से पहले, तो ये पॉसिबल कैसे है? मेल्ट्जर कहते हैं कि हो सकता है शूट पहले ही खत्म हो जाए। अरे भाई मुझे समझ नहीं आता मेल्ट्जर का कभी कभी, लेकिन हाँ ये कहते हैं कि प्रोबेबली रॉक SummerSlam से पहले वापस आ सकते हैं। हालांकि I want कि ये सही हो, लेकिन ये इम्पॉसिबल सा है भाई। अगर मूवी की उनकी शूट ही एक दिन पहले खत्म होने वाली है तो पहले कैसे वापस आ जाएंगे? एंड अगर आ भी जाएंगे तो वो SummerSlam में कम्पीट कर पाएंगे? ये एक क्वेश्चन है। आपको क्या लगता है भाई, कमेंट करके बताना। हालांकि इस अपडेट पर मैं बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं कर रहा हूँ, ricochet वाले पे थोड़ा बहुत कर भी लूंगा, इस पर बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। आपके क्या थॉट्स है भाई, आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। फिलहाल बस इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थी। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। अगर मिली हो गाइस तो वीडियो को देखो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़, रूमर, अपडेट्स सब कुछ टाइम टू टाइम जानने को सबसे पहले मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।